आदाब, मैं Mushahid Hussain. ये सुनसान सड़कें, ये दुकानें बंद और ना बाज़ारों में शोर शराबा। अब घर घबराइए मत, घबराने की बात नहीं है, ये weekendcurfew हुआ है। मैं इस वक्त मौजूद हूँ देश के सिलिकॉन वैली ऑफ इंडिया में, यानी बेंगलुरु शहर में विधान सौधा के सामने। आप देख सकते हैं कि विधान सौधा के सामने हमेशा एक अवाम का हुजूम रहता है, लेकिन weekendcurfew के ऐलान के बाद आज यहाँ पर कोई भी मौजूद नहीं है। कल जो कोरोना का अपडेट था karnataka में, उनतीस हज़ार कोरोना केसेस karnataka में हुए थे और पूरे वर्ल्ड में ओमिक्रॉन के बारे में आ, दो मिलियन केसेस पूरे वर्ल्ड में हुए हैं। इसीलिए ओमिक्रॉन karnataka में और देश भर में काफ़ी तेज़ी से फैल रहा है। karnataka के अलावा महाराष्ट्र और दिल्ली में, इसके अलावा कई स्टेट में weekendcurfew का ऐलान किया गया है। तो इससे अवाम भी परेशान है और गवर्नमेंट जो है अवाम के सेहत के बारे में सोच कर ही ये कदम उठाई है। लेकिन अगर हम लोगों का सर्वे करेंगे, लोगों के अंदर जाएंगे तो एक दुख भरी दास्तान भी हमको सुनने में मिलती है। ना उनके पास खाने के लिए कुछ है, जो डेली मजदूरी रहता है, जो डेली वेजेस पे रहते हैं, उनको काफ़ी तकलीफ़ों का सामना करना पड़ रहा है। अगर हुकूमत चाहती कि weekendcurfew के साथ साथ उन लोगों को भी आ, उन लोगों को भी इस ताल्लुक से कुछ कंपनसेशन, कुछ स्कीम लाकर उनकी मदद करना चाहिए, वरना उनकी ज़िंदगी जो है एक दुख भरी और दिन ब दिन सोच व विचार में, घर की फ़िक्र में ही गुजरे जाती है। तो लिहाजा ये weekendcurfew karnataka में रखा गया है दो दिन के लिए, हफ्ता और इतवार। बाकी दिन पाँच दिन जो है ऑफिस वर्क के लिए दिया गया है। और इसके अलावा जो नाइट कर्फ्यू है, सुबह रात के दस बजे से सुबह पाँच बजे तक नाइट कर्फ्यू रखा गया है। तो इसमें काफ़ी एहतियाती तदाबीर भी हैं। इसके अलावा जो रेस्टोरेंट, होटल, शादी महल, फंक्शन हॉल हैं, इसमें जो है सिर्फ पचास परसेंट लोगों को ही परमिशन है, वो भी वैक्सीनेटेड के साथ और मास्क और सोशल डिस्टेंसिंग का एहतियात करते हुए इस चीज़ को मुकम्मल किया जाएगा। मैं इस वक्त bangalore के विधान सौधा पे मौजूद हूँ। मेरे साथ एक ऑटो वाले से मुलाकात हुई, उनका नाम है श्री नवाज़। उनसे हम जानने की कोशिश करेंगे कि ये कर्फ्यू दो दिन का, दो दिन का जो कर्फ्यू है, सैटरडे और संडे, इसमें इनको क्या तकलीफ़ें हो रही और इनको घर चलाने में क्या डिफ़िकल्टीज हो रही और lockdown से पहले, कर्फ्यू से पहले इनका क्या हाल चाल था, इस ताल्लुक से हम जानने की कोशिश करेंगे। तो श्री नवाज़ सर, आप ये बताइए कि कर्फ्यू आना और उससे पहले lockdown होना, तो इसमें आपको किन मुश्किलात से, किन डिफ़िकल्ट डिफ़िकल्ट हो रहा आपको, क्या क्या हो रहा?
साहब, ये lockdown आने का पहले इधर bangalore में अच्छा था, वो आदमी आता था, हमारे कभी पैसेंजर मिलता था। बाद में हमारे को घर को देने वाला को थोड़ा एडजस्टमेंट होता होता था। अभी नाइट कर्फ्यू करिया, उसमें थोड़ा मार पड़िया। बाद में lockdown दो दिन सैटरडे संडे lockdown करिया। lockdown करने के बाद हमारे को पूरा ये हो गया। बाद में हमारे को घर घर भी चलाने का नहीं हो रहा है, पैसा पूरा प्रॉब्लम हो जाए। बाहर से आदमी आया तो इधर हमारे को थोड़ा क्या तभी गाड़ी चलाने के लिए पैसेंजर मिलता है। वो नहीं रहे तो हमारे को भी प्रॉब्लम है, घर में भी नहीं चलता है। बाद में हमारा क्या तभी कर्ज को पैसा लेता ना, उनको भी देने का नहीं होता है। पूरा प्रॉब्लम होता है साहब, हमारे को गाड़ी चलाने का नहीं होता है। बाद में आ, पूरा तकलीफ़ होता है, तकलीफ़ में ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाता है।
कैमरामैन मखतूम के साथ मैं Mushahid Hussain.